Hello dear students, welcome to smart knowledge. प्यारे बच्चों, midterm exam class 7 subject रहेगा आपका मैथमेटिक्स, ठीक है। टाइम रहेगा ढाई घंटे का और जो अधिकतम, अ, मैक्सिमम मार्क्स रहेंगे आपके 60। दोनों ही मीडियम में Question paper को डिस-, डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा, देखिएगा पेपर पैटर्न क्या है, किस तरह से आपका पेपर आने वाला है। सो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं। इसमें देखिए, क में आपके प्रश्न संख्या एक एक अंक के होंगे, ख में आपके 2 से 7 दो दो अंक के, 8 से 10 आपके तीन तीन के, 11 से 13 5 नंबर के और 14 से 16 स्रोत आधारित होंगे, जिसमें, अ, दो दो अंकों के प्रश्न दिए गए हैं। तो आइए करते हैं। सो ये इंस्ट्रक्शंस इंग्लिश मीडियम में दी गई हैं। अब खंड क है, पहले हम हिंदी मीडियम में करेंगे, उसके बाद हम, अ, जो आंसर्स हैं उनको हम इंग्लिश मीडियम में, क्वेश्चंस को इंग्लिश मीडियम में देखेंगे। सो, इनको आपको, अ, जो है खुद से निकाल के भी देखना है। निम्नलिखित में कौन सा युग्म संपूरक कोणों को दर्शाता है? तो संपूरक कोणों को कौन सा दर्शा रहा है यहाँ पे? डी, 55 डिग्री एंड 125 डिग्री। 1 से 12 तक बहुविकल्पीय भाग रहेंगे और हर एक प्र-, प्रश्न जो है 1 नंबर का है। तो इसको आपको सॉल्व करना है। सॉल्व करेंगे बेटा तो इसका आंसर कितना आएगा? माइनस फाइव आएगा। एक त्रिभुज का क्षेत्रफल 24 सेंटीमीटर स्क्वायर है और आधार 8 सेंटीमीटर है, तो ऊंचाई आपको बतानी है। तो ऊंचाई कितनी हो जाएगी यहाँ पे? ऊंचाई आपकी 6 सेंटीमीटर हो जाएगी। क्षेत्रफल दिया हुआ है तो आप फॉर्मूला लगा देंगे त्रिभुज वाला, तो ऊंचाई आपकी निकल जाएगी। बेस इंटू, अ, होता है ना, तो वो आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, दी गई आकृति में दिया गया है, अ, ठीक है, एल जो है वो पैरेलल है एम की। एल किसके पैरेलल है? ये एम के पैरेलल है। और एन जो है इसमें क्या है? एन एक तिर्यक रेखा है। तो कौन सा युग्म संगत कोणों को दर्शाता है? तो यहाँ पे संगत कोण कौन से हैं? 1 और 2 जो है क्या है, दोनों ही यहाँ पे संगत कोण हैं। उसके बाद कौन सा ऐसी बारंबारता मिलान चिन्ह को दर्शाती है? तो 4 और 4, तो 5 और 5 कितने हो गए? 10 हो गए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 6 है, माइनस टू प्लस फाइव इसका मान निकालना है, तो इसका आंसर आ जाएगा माइनस थ्री। एक वृत्त जिसकी त्रिज्या टू आर है उसकी परिधि होगी, तो परिधि कितनी हो जाएगी? Four pi R. A B C D का क्षेत्रफल डैश, अ, के समान नहीं है, तो एक बटे दो ए बी, ठीक है, A, A B into B R into B R, इसके जो है नहीं होगा इसका क्षेत्रफल, क्लियर हो जाएगा। तो ये कि-, किस करेगा, जैसे A Q and B C, ये, ये हाइट हो गई, ये बेस हो गया, क्लियर। तो इस तरह से आप इसको करेंगे। नेक्स्ट देखिए सेक्शन ए है, इसमें आपका 1 टू 12 वही सब पार्ट है, हर एक क्वेश्चन 1 मार्क का रहेगा। तो which pair of angle represent supplementary angle, तो डी हो जाएगा। इसकी वैल्यू आपकी निकालोगे तो माइनस थ्री रहेगी। तो एरिया ऑफ ट्राइंगल 24 है, बेस 8 है, तो हाइट कैसे निकाल लेंगे आप, फॉर्मूला लगा देंगे, 6 सेंटीमीटर आ जाएगा। इस फिगर में एल और एम दोनों ही जो ट्रांसवर्सल लाइन है और पैरेलल है, और एन जो है वो ट्रांसवर्सल लाइन है, तो इसमें कॉरस्पॉन्डिंग एंगल कौन से हैं, तो एंगल 1 और एंगल 2 जो है ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है। ये which frequency does the tally mark, तो ये मार्क क्या बता रहा है आपको, 10 वैल्यू। इसके अंदर जो आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो इसके अंदर आपका आंसर तो इसमें आपका आंसर जो है क्या आएगा, माइनस थ्री आ जाएगा। सरकमफ्रेंस है सर्कल की, रेडियस टू आर है तो फोर पाई आर हो जाएगी। एरिया जो इसमें नहीं है नोट इक्वल, तो ये आंसर आ जाएगा आपका बी। बाकी सारे एरिया निकाल से एरिया निकाल सकते हैं, लेकिन इससे एरिया नहीं निकलेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, एक विद्यालय में ग्यारह कक्षाओं में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या इस प्रकार है, तो उन कक्षाओं की बारंबारता कितनी होगी जिनमें अड़तीस विद्यार्थी हैं। तो बारंबारता का मतलब कितनी बार दिया गया है, एक दो तीन, तो आंसर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रथम पांच पूर्णांक ऋणात्मक पूर्णांकों का योग क्या होगा, तो मतलब minus five minus five plus minus five plus minus five, तो तीनों को जोड़ेंगे तो माइनस पंद्रह हो जाएगा। एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल कितना होगा यदि उसका आधार आठ सेंटीमीटर है और संगत ऊंचाई पाँच हो तो चालीस हो जाएगा। निम्न में से कौन सा पूर्णांक रिक्त स्थान भरेगा, तो इसमें रिक्त स्थान में माइनस थ्री आंसर लेकर आना है, तो क्या हो जाएगा minus two, minus two minus one को जोड़ेंगे तो माइनस थ्री आंसर आएगा। खंड ख में दो नंबर के क्वेश्चन अब स्टार्ट हो गए हैं आपके। दी गई आकृति में यदि ए जो है ट्वेंटी डिग्री हो तो बी का मान बताना है। ए जो है कितना है ट्वेंटी डिग्री, तो बी का मान, तो ये देखिए पाँच फाइव बी और टू ए दोनों मिलके क्या है वन टू एट्टी का एंगल बना रहे हैं, तो यहाँ से ए का मान दे दिया, ए का मान रख दीजिए, बी का मान ट्वेंटी एट डिग्री निकल आएगा। अथवा में दिया गया है, दी गई आकृति से कोई भी दो एकांतर कोणों का युग्म बताइए। एकांतर कोण कौन से हो जाएंगे, एंगल एक और एंगल सात जो है एकांतर कोण हो जाएंगे। इसी तरह एंगल दो और एंगल आठ हो जाएंगे। नेक्स्ट देखिए, अब हम इंग्लिश मीडियम में देखेंगे। In eleventh class of a school the number of students studying are, number of students जो है तो फ्रीक्वेंसी बतानी है थर्टी एट की, तो जितनी बार होगा उतनी बार कर लेंगे। हिंदी इंग्लिश मीडियम के बच्चे बेटा जब इंग्लिश हिंदी मीडियम में कराया जाता है तो भी साथ देखा कीजिए, क्योंकि पहली बार में क्वेश्चन को अच्छे से थोड़ा सा बता दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें फ्रीक्वेंसी होती है ना, बार बार कितनी बार आया, तो थर्टी एट जो है तीन बार आया। Sum of five negative integers, पांच नेगेटिव इंटीजर्स का आपको सम बताना है, माइनस फिफ्टीन होगा। What is the area of a parallelogram whose base is eight and corresponding height is five centimetre, तो क्या होगा इसका पैरेललोग्राम का एरिया कितना हो जाएगा, forty centimetre square. Which of the following integer will fix the box, तो आंसर माइनस थ्री आना है। माइनस वन में कितना जोड़ा जाए आंसर माइनस थ्री आए, माइनस टू, तो जो है ये माइनस टू। सेक्शन बी है, इसमें आपको in the given figure if A twenty है तो find the value of B, तो ये हमने अभी आपको कराया ऊपर हिंदी मीडियम में, five B plus two A one eighty हो जाएगा, ए की वैल्यू पुट कर दीजिए। नेक्स्ट है in the given figure two pair of alternate angle बताने हैं, एंगल एक और एंगल सात, एंगल दो और एंगल आठ जो है अल्टरनेट एंगल हो जाएंगे। अगला है प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल वन वर्ग सेंटीमीटर है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसको हम इंग्लिश मीडियम में देख लेते हैं। The area of each small square is one centimetre one square centimetre, find the area of shaded portion. तो शेडेड पोर्शन का एरिया आपको यहाँ पे निकालना है। तो इसमें क्या आ जाएगा, ये जो शेडेड पोर्शन है ये सारा, ये कितना है सेवन इंटू हाफ कर देंगे तो इतना इसमें कितना आ जाएगा, three and half square centimetre आ जाएगा। और इसके अंदर कोई लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है, ठीक है। इसका जो है नहीं, इसमें नहीं है, ये आ जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, एक समांतर चतुर्भुज बनाइए और उस समांतर चतुर्भुज की सममित रेखाओं की संख्या बताइए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, draw a parallelogram and write the number of lines of symmetry of that parallelogram. तो आपको पैरेललोग्राम यानी समांतर चतुर्भुज ड्रॉ कर देना है, एक समांतर चतुर्भुज बना देना है और उसके अंदर आपको क्या करना है, जो है उस समांतर सममित रेखाओं की संख्या बनाइए। तो इसके अंदर कोई भी लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं होगी, यानी कोई भी सममित रेखा नहीं होगी। अगला है दो संपूरक कोण है, दो अनुपात तीन के अनुपात में है, दोनों कोण का मान बताना है। तो जब आप इसको निकालोगे दोनों कोण का माप दो अनुपात तीन है तो क्या हो जाएगा seventy two and one zero eight. Question number five, two supplementary angle जो जिनका रेशियो क्या है दो अनुपात तीन है, तो इन एंगल को बताना है तो क्या हो जाएगा seventy two and one zero eight. Question number six है, दी गई आकृति एक संख्या रेखा दर्शाती है, ए प्लस बी का मान ज्ञात करना है। इसके अंदर ए प्लस बी का मान आपको बताना है। ए का मान कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, ये माइनस फोर है, minus five minus six. B का मान कितना है, बी का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे एक हो जाएगा, तो ए प्लस बी का कितना हो जाएगा माइनस फाइव हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, इसमें दे रखा है आपको ये आकृति है, इस आकृति को पूरा करना है दर्पण रेखा द्वारा। तो इसको हम क्या करेंगे, इनको हम इस तरह से पूरा कर देंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसको ऐसे करके ऐसे और इसको ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्हीं को इंग्लिश मीडियम में देख लीजिए बेटा एक बार। तो ये देखिए लाइन ऑफ सिमेट्री ऐसे निकालनी थी और इसमें क्या है कि मिरर लाइन से लाइन ऑफ सिमेट्री बतानी है, कंप्लीट करनी है ईच फिगर, तो इस तरह से ये कंप्लीट कर लेंगे। अब आते हैं सेक्शन सी की तरफ। सेक्शन सी में तीन अब ये जो प्रश्न होंगे ये आपके तीन तीन नंबर के रहेंगे। वरुण जो है सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाली एक वृत्ताकार तस्री को दो बराबर भागों में विभाजित करता है, प्रत्येक अर्धवृत्ताकार तस्री का परिमाप बताना है। तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात का प्रयोग करेंगे तो अर्धवृत्त की परिधि जो है, इसको इंग्लिश मीडियम में भी देख लेते हैं। तो ये देखिए वरुण डिवाइड अ, नहीं तो बाद में ही कर लेंगे, इसको दिया रखा है। तो ये देखिए वरुण सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाली अर्धवृत्त की परिधि क्या होगी, बाईस बटे सात गुणा में सात, यहाँ से बाईस सेंटीमीटर निकल आएगा। वृत्त का व्यास कितना होगा टू are, तो कितना हो जाएगा चौदह, क्योंकि जो त्रिज्या है वो सात है। परिधि निकालनी है तो परिधि क्या हो जाएगी, जो बाईस है अर्धवृत्त की परिधि और व्यास, उसको हम जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा छत्तीस सेंटीमीटर। इसी तरह एट्थ इसमें देखते हैं, Varun divide a circular disc of radius seven centimetre into two equal parts, what is the perimeter of each semi circle shaped disc. तो सेमी सर्कल शेप इसकी डिस्क का पता लगाना है, तो circumference of semi circle pi r ऐसे निकाल लेंगे, डायमीटर हो जाएगा फोर्टीन, दोनों को जोड़ देंगे छत्तीस आंसर आ जाएगा। उसके बाद इंग्लिश मीडियम में इसमें और दिया गया है, एक cow was tied with a ten metre long rope to a pole. एक काउ को जो है टेन मीटर लॉन्ग रोप के साथ पोल के साथ बांधा गया है ग्राउंड पे। She started to take circular round around the pole. वो जो है क्या करती है, सर्कुलर राउंड ले लेती लेने लगती है इस तरह से पोल के चारों तरफ, और कितने राउंड लगाती है, दस राउंड लगाती है। ठीक है, उसके द्वारा तय की गई पूरी डिस्टेंस आपको, जो डिस्टेंस उसने ट्रैवल की है वो आपको बतानी है।
ठीक है, तो कैसे निकालेंगे, हमारे पास यहाँ पे आर कितना दे रखा है, आर जो है हमारी कितनी है, दस है। टोटल राउंड कितने ले रही है वो, चक्कर कितने लगा रही है, दस। पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, तो सरकमफ्रेंस क्या हो जाएगी, टोटल सरकमफ्रेंस हो जाएगी आपकी two into three point one four into ten, तो कितना आ जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट एट। अब कितना, कितने राउंड लेती है, दस लेती है। सरकमफ्रेंस आपको मिल गई, एक की कितनी है, सिक्सटी टू पॉइंट एट मीटर है दूरी, दस राउंड ले रही है तो सिक्स ट्वेंटी एट आंसर आ जाएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में दिए गए हैं, यहाँ से आप देख सकते हो जो हमने कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे, दी गई आकृति में यदि ट्राइंगल टी एस पी जो है उसका क्षेत्रफल 21 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ से इसको हम निकालेंगे, इसको हम इंग्लिश मीडियम में देख लेते हैं। Question number nine, in the given figure area of parallelogram P Q R S निकालना है अगर एरिया ट्राइंगल टी एस पी का 21 सेंटीमीटर दे रखा है तो। ठीक है, तो देखिए इसको कैसे करेंगे, इसमें एरिया है ट्राइंगल टी एस पी का 21 सेंटीमीटर स्क्वायर निकल जाएगा जब आप फॉर्मूला लगाओगे, नहीं ये तो दिया हुआ है, जो क्षेत्रफल है वो दिया हुआ है, तो आप फॉर्मूला लगा के और इसका हाइट इसकी निकाल लोगे। One by two into B into H twenty one, और बी की वैल्यू आपको जो है दे रखी है कितनी है, बेस कितना है आपका, आधार सात है, और हाइट आपको निकाल लेनी है। ठीक है, तो कितना आ जाएगा यहाँ से हाइट आ जाएगी सिक्स। अब पी क्यू आर एस का जो है यहाँ पे एरिया निकालना है तो बी इंटू एच हो जाएगा, तो फोर्टीन इंटू सिक्स कितना ये ले लिया और हाइट ले ली। ठीक है, फोर्टीन इंटू सिक्स तो एट्टी फोर सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा। उसके बाद एक सप्ताह में यमुना नदी का जलस्तर निम्न दंड आरेख से दर्शाया गया है। ठीक है, तो इसमें देखिए ये आपको बार ग्राफ दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि वीक में कौन से दो दिनों में पानी का जो लेवल था वो सेम था। पानी का लेवल सेम कब कब था, तो थर्सडे और सैटरडे। तो आप यहाँ से देखेंगे पानी का लेवल जो है वो सेम कब कब है, तो इसमें जो है यहाँ से ये वाला, ये वाली चीज़, ठीक है, थर्सडे और सैटरडे। नेक्स्ट देखिए, मंगलवार और गुरुवार को पानी के स्तर का अंतर कितना है, दो मीटर। सप्ताह के कितने दिन का पानी का स्तर जो है वो two zero four point five metre से अधिक था, तो कितने से था, फोर डेज। खंड घ दिया गया है, इसमें, इसमें आपको इसको क्या करना है, सिद्ध करना है, तो इसको सॉल्व करना है, आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट देखिए, ये इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चंस दिए गए हैं बेटा, इसको प्रूव करना है, ये आप खुद से करेंगे। अब एक टेस्ट में, एक टेस्ट में अब देखिए उसके बाद दिया गया है, इसके और में दिया गया है क्वेश्चन नंबर इलेवन के, एक टेस्ट में सही उत्तर के लिए प्लस तीन अंक दिए जाते हैं, गलत आंसर के लिए माइनस दो अंक, और उत्तर अगर नहीं दिया जाता है तो ज़ीरो अंक। एक विद्यार्थी ने बारह सही उत्तर देने पर बीस अंक प्राप्त किए, तो बताइए उसने गलत कितने किए। तो इसमें क्या होगा, सही उत्तर देने पर तीन अंक मिल रहे हैं और उसने सही कितने किए हैं, बारह, तो बारह गुणा में तीन, मान लीजिए उसने एक्स गलत किए तो एक्स और एक गलत पे कितने मिल रहे हैं, दो अंक मिल रहे हैं, माइनस टू, तो एक्स गुणा में माइनस टू और टोटल उसने कितने लिए, बीस, तो यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। एक्स की वैल्यू हमारे पास आठ आई और एक्स हमने क्या माना था, एक्स माना था कि कितने आंसर गलत किए हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दे रखा है।
तो इसमें एक शोरूम में कुछ विद्युत उत्पाद हैं, उनकी मासिक बिक्री दी हुई है। तो इस तरह से आपको बार ग्राफ बनाना है। एक बार इंग्लिश मीडियम में और देख लेते हैं दोनों क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, आंसर ऊपर, और ये जो है इंग्लिश मीडियम में दिया गया है, आप यहाँ से देख लेंगे किस तरह से बार ग्राफ बनाना है। तो आप बार ग्राफ यहाँ पे बना लेंगे, एक तरफ लिख लेंगे हम बिक्री, एक तरफ लिख लेंगे उत्पाद, ठीक है। तो आप दस बीस भी ले सकते हो, दस पंद्रह बीस का मार्जिन भी ले सकते हो, पाँच पाँच का। तो इस तरह से कौन सा कितना बिका ये दिया गया है, पंद्रह तीस चालीस। तो ये बार ग्राफ बहुत ईजी है बनाना। नेक्स्ट देखिए, दी गई आकृति में ए बी पैरेलल है सी डी के, सी डी पैरेलल है ई एफ के, ई एफ पैरेलल है किसके, एच जी के। तो इनमें एक्स वाई जेड का जो एंगल है वो निकालना है आपको, एक्स वाई जेड का मान बताना है। तो इसमें इंग्लिश मीडियम में देखते हैं, in the given figure the values of angle X Y and Z, ठीक है। तो इसमें देखिए ये जो है एक्स वाई क्या है, यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, एक्स और वाई दोनों ही क्या है, एक्स और वाई ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग एंगल है, एक ही लाइन पे हैं। तो इनका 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 मान कितना रहेगा, वन एटी रहेगा। तो इसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पे। अगर एक्स हमारे पास सेवेंटी फाइव है तो हमारे पास जो है ये तो कॉरस्पॉन्डिंग हो गए, तो ये कितना होएगा, ये एक्स अगर सेवेंटी फाइव है तो ये भी कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव हो जाएगा। उसके बाद सेवेंटी फाइव, अब जेड देखिए सेवेंटी फाइव और जेड इन दोनों के वैल्यू क्या रहेगी, वन एटी। तो यहाँ से हम जेड की वैल्यू निकाल लेंगे, कितनी आ जाएगी, वन ज़ीरो फाइव। अगला और में दिया गया है, इस ये जो फिगर दी गई है इसके अंदर सारे एंगल आपको ये angle A seventy, angle E fifty दिया गया है, तो इन सब के वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो एंगल ए जो है हमारे पास कितना है, सेवेंटी दिया गया है, तो एंगल और ये हमारे पास ये ये एंगल हमारा फिफ्टी दिया गया है, तो इस ट्राइंगल में वन एटी रहेगा टोटल, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा। अब एंगल आपसे पूछा गया है, उसके बाद एंगल बी पूछा गया है, तो कितना हो जाएगा एंगल बी आपका, angle B D B C, angle D B C कितना हो जाएगा, सेवेंटी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए एंगल ई बी सी कितना हो जाएगा, E B C, angle E B C, ये वाला एंगल पूछा गया है ई बी सी, तो ये वाला टोटल एंगल ये वाला कितना हो गया, ये वाला आपका वन ट्वेंटी हो जाएगा। उसके बाद ई बी ए पूछा गया है, तो ई बी ए आपका कितना निकला है, सिक्सटी। ए बी डी पूछा गया है, तो ये देखिए ए ये है, बी बी एंगल ये है, ए बी और डी ये वाला, तो फिफ्टी हमने ये निकाला और सिक्सटी ये हो गया, तो कितना हो गया, एक सौ दस हो गया। थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे तो सारे एंगल आपको क्लियर हो जाएंगे। ये इंग्लिश मीडियम में है तो यहाँ से आप इस स्टेटमेंट को देख सकते हो। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केस स्टडी है। तो इसके अंदर क्या है कि पूर्णिमा ने एक बैंक में खाता खुलवाया है और उसके द्वारा जमा की गई राशि और खाते से निकाली गई राशि वो दी गई है। तो इसके अंदर आप इसको ध्यान से समझेंगे, देख लेंगे एक बार टेबल को। ये देखिए ये निकाले गए हैं और ये जमा किए गए हैं।
और जमा करने और निकालने के बाद जो शेष बचता है वो ये है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई सूचना के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तीन महीने मई से जुलाई में पूर्णिमा ने कितनी बैंक राशि जो है बैंक से निकलवाई है? तो तीन महीने मई से जुलाई तक, तो हमारे पास यहाँ मई से जुलाई तक जो निकलवाए हैं वो ये हैं तेरह सौ और पंद्रह सौ, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा अट्ठाईस सौ, ठीक है, जो निकलवाए गए हैं। उसके बाद दो महीने हैं, जून और जुलाई में पूर्णिमा ने कितनी राशि जमा करवाई? तो बेटा आप टेबल से देख लेंगे, सत्ताईस सौ आंसर आएगा। यदि अगस्त 2024 में पूर्णिमा ने खाते में तीन हज़ार जमा करवाए और सात सौ निकलवाए, तो यानी तीन हज़ार जमा करवाए और सात सौ निकलवाए, तो इकतीस अगस्त को उसके खाते में कितनी राशि होगी? तो इकतीस अगस्त को उसके खाते में कितनी राशि रहेगी? देखिए ये टोटल लास्ट में कितने बचे थे जुलाई में चौदह सौ, उसने तीन हज़ार जमा करा दिए, हो गई चवालीस सौ, सात सौ निकलवा लिए तो बच कितने गए सैंतीस सौ, तो लास्ट में उसके खाते में कितनी राशि होगी सैंतीस सौ रुपये होगी। अगला है पूर्णिमा क्या कर रही है, नवंबर में अपना जन्मदिन आने तक अपने खाते में पाँच हज़ार रुपये इकट्ठा करना चाहती है। नवंबर तक पाँच हज़ार इकट्ठा करना चाहती है। अगले तीन महीनों में कितनी राशि जमा करवानी पड़ेगी? तो अगले तीन महीनों में उसे कितनी राशि जमा करवानी पड़ेगी ये बताना है। नवंबर जो है पूर्णिमा नवंबर में अपना पाँच हज़ार रुपये जमा कराना, पाँच टोटल रुपये कितने चाह रही है पाँच हज़ार, तो उसको और कितनी राशि जमा करानी होगी? उसको जो है पाँच हज़ार करने के लिए टोटल छत्तीस सौ रुपये और जमा करवाने होंगे। तो देखिए तीन महीने में यानी उसने जो है अगस्त में उसने जो पैसे जमा कराए हैं यहाँ पे कितने कराए इस महीने में तीन हज़ार जमा कराए थे, सात सौ निकाल लिए, तो कितने जमा कराए तेईस सौ। तेईस सौ में कितने पैसे जोड़े जाएंगे, टोटल कितने हो जाएंगे तेरह सौ, ठीक है। तब उसके पास टोटल कितने हो जाएंगे पाँच हज़ार, तो उसने कितने और जमा कराने पड़ेंगे टोटल छत्तीस सौ। कितने जमा कराए टोटल छत्तीस सौ जमा कराए, तो उसके पास पाँच हज़ार हो जाएंगे, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा छत्तीस सौ। नेक्स्ट देखिए यही अब इंग्लिश मीडियम में दिया गया है, तो बच्चे आप यहाँ से इस टेबल को समझ सकते हैं, मैंने आपको क्वेश्चन समझा दिया है, ठीक है। ये इंग्लिश मीडियम में स्टेटमेंट लिखी गई है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, एक रंगोली प्रतियोगिता में विद्यार्थियों ने दो टोलियों में ये डिज़ाइन बनाया, रंगोली कंपटीशन था, डिज़ाइन बनाया। अब इसमें पूछा गया है डिज़ाइन एक में कितनी जो है सममित रेखाएं बनाई जा सकती हैं, यानी कितनी सिमिट्री कैन बी बनाई जा सकती है, symmetry can be drawn design one, line of symmetry कितनी होंगी डिज़ाइन टू में, और डिज़ाइन टू में कितने सर्कल हैं, और मैथमेटिकल शेप कितनी है डिज़ाइन वन में। तो ये आपका इंग्लिश मीडियम में है, तो इसका आंसर देखेंगे। डिज़ाइन वन में कितनी सममित रेखाएं बनाई जा सकती हैं, तीन बनाई जा सकती हैं, एक दो और तीन। दो में कितनी सममित रेखाएं हैं, तो इसमें चार सममित रेखाएं हो जाएंगी ऐसे। और डिज़ाइन दो में कितने वृत्त बनाए गए हैं, डिज़ाइन टू में कितने हैं, एक दो तीन और चार बनाए गए हैं। डिज़ाइन एक में जो मैथमेटिकल जो आकार हैं वो कौन से हैं, ट्राइंगल और सर्कल है।
अगला क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, रविवार को जब प्रिया और उसका भाई आयुष खेल रहे थे तब उनकी मम्मी ने दोपहर का खाना खाने के लिए बुलाया। तब उन्होंने देखा कमरे में लगी घड़ी पर घंटे वाली सुई दो पर है और मिनट वाली सुई बारह पर, तो सेकंड वाली सुई छः पर है। कुछ ऐसी सिचुएशन थी। अब आपको बताना है एंगल ए और एंगल बी में जो कॉमन साइड है वो कौन सी होगी। ए और बी में कॉमन साइड कौन सी है, तो ये वाली घड़ी ये वाली है, तो ये कौन सा हैंड है, आवर हैंड है। उसके बाद है एंगल ए में किस प्रकार का जो एंगल है वो बताना है। एंगल ए किस प्रकार का एंगल है, तो ये एंगल ए जो है किस प्रकार का है, ये एक्यूट एंगल है, न्यून कोण है। नेक्स्ट एंगल सी किस प्रकार का एंगल है, एंगल सी देखिए कौन सा कोण है, ये रिजू कोण है यानी स्ट्रेट एंगल है। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तो क्या जो है एंगल सी इक्वल है एंगल ए और बी के, तो हाँ एंगल सी जो है वो एंगल ए और बी के इक्वल रहेगा, एंगल ए बी के इक्वल रहेगा। अगला है क्वेश्चन नंबर इसमें और में पाँच बजे घड़ी की दिशा में मिनट वाली सुई से घंटे वाली सुई तक किस प्रकार का कोण बनेगा। पाँच बजे घड़ी की दिशा में, ठीक है, पाँच बजे इस तरह से घड़ी की दिशा में कौन सा आ, किस प्रकार का कोण बनेगा, तो ये ऑब्ट्यूज एंगल बनेगा, अधिक कोण बनेगा। आप पाँच बजा के देख लो इस तरह का बनेगा, तो ये क्या होगा, ऑब्ट्यूज एंगल। और कोई एक उदाहरण देना है, एक एग्जाम्पल जिसमें जो मिनट हैंड है, मिनट की सुई है और आवर हैंड है, उसके बीच में नब्बे डिग्री का कोण बनता हो। नब्बे डिग्री का कब कब बनेगा, एक तो नौ बजे हुए हों तब बनेगा और एक तीन बजे हुए हों तब बनेगा, तो nine o'clock and three o'clock पे बनेगा, ठीक है। उसके बाद यही क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम में है बच्चे, मैंने आपको हिंदी मीडियम में समझा दिए हैं, तो आप वहाँ से कर सकते हो, स्टेटमेंट आप इंग्लिश में देख सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो ये था आपका मैथ्स का पेपर। आई होप सभी बच्चों को ये जो पेपर है ये बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। एंड आपको यहाँ से पेपर पैटर्न पता चल गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब इसी तरह की और वीडियोज़ के लिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.